नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश पटवारी भर्ती मामला जो 2019 में जो हुआ था, तो ये कहाँ तक पहुँचा है, तो इसकी पूरी जानकारी हम जो है आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो ब्रेकिंग न्यूज़ जो है आज आई है, तो पूरी जानकारी बताएंगे, वीडियो पर एंड तक बने रहें। उससे पहले अगर आप हिमाचली हैं तो इस चैनल को SUBSCRIBE करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो है इस चैनल के माध्यम से जो है पता लग सके। क्योंकि इस चैनल पर जो है हम educational के रिलेटेड और हिमाचल प्रदेश की कोई भी नोटिफिकेशन आती है तो वो हम जो है इस चैनल के माध्यम से जो है आप तक पहुंचाने की जो है कोशिश करते हैं। तो जरूर चैनल को SUBSCRIBE करें और वीडियो पसंद है तो वीडियो को आप LIKE करना बिल्कुल ना भूलें और नीचे कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सरकार ने पटवारी भर्ती मामले के जल्द निपटारे को हाईकोर्ट से लगाई गुहार। तो पूरी जानकारी आपको डिटेल में बताते हैं हम। तो पटवारी भर्ती के मामले के जल्द निपटारे की प्रदेश सरकार ने हाईकोर्ट से गुहार लगाई है। हाईकोर्ट में सरकार ने इस बाबत प्रार्थना पत्र दायर किया है। प्रार्थना पत्र में हाईकोर्ट से CBI को जल्द जांच रिपोर्ट सौंपने का निर्देश देने की गुहार लगाई गई है। पटवारी भर्ती लटकने से जो है प्रदेश में कामकाज प्रभावित होने पर जो है इसमें हवाला दिया गया है। बता दें कि पटवारी भर्ती का सरकार ने परिणाम घोषित कर दिया है। तो HP patwari का जो एग्ज़ाम हुआ था सतारह नवंबर 2019 को, तो इसका जो है रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर कर दिया गया था दिसंबर माह में। तो भर्ती में अनियमितता की शिकायत को लेकर हाई कोर्ट में याचिका दायर की गई है। कोर्ट ने मामले की जांच CBI को सौंपी हुई है। लॉकडाउन के चलते इस मामले का निपटारा लटक गया। ऐसे में अब सरकार ने कोर्ट से CBI को जल्द जांच रिपोर्ट सौंपने के आदेश देने की मांग की है। तो ये थी आज की अपडेट जो कि HP patwari भर्ती के रिलेटेड जो है ये अपडेट आई थी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आप LIKE करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट जो है आपको जो है टाइम टू टाइम जो है मिलती रहेंगी। तो चैनल को SUBSCRIBE कर रखें हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी जो है इस HP patwari भर्ती मामले के बारे में जो है पता लग सके कि क्या जो है अपडेट आई है। तो ख़ास अपडेट नहीं थी, बट फिर भी मैंने जो है आप तक पहुंचाने की जो है कोशिश करी है। तो ऐसा ना सोचें कि कोई इंपॉर्टेंट अपडेट नहीं थी और वैसे ही वीडियो बनाकर जो है अपलोड कर दिया है। तो हमारे इस चैनल पर जो है कोई भी अपडेट आए तो वो जो है अपडेट किया जाता है आपको वीडियो के माध्यम से। तो अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।